नेता प्रतिपक्ष कौन है? समझे?
Tejsvi Yadav.
भाई Tejsvi Yadav की सरकार है। जो विपक्ष का नेता है तो ये न समझे कि हम सरकार में नहीं हैं। आप सरकार के अहम हिस्सा हैं और षड्यंत्र खड़यंत्र के तहत आपको देखने को मिलेगा कि ये एनडीए वाले लोग कोई ना कोई संघ भाजपा के लोग का तार जुड़ा होगा उस जांच में। उसके लिए लाठी लेके, डंडा लेके, त्रिशूल लेकर के हम लोग सुरक्षा में खड़ा है पासवान। सामंतवादी लोग घुसे हुए हैं। वो लोग वहां पे जाकर के घुस कर अरे फलनमा, अरे चिलनमा, ई कर दे ओकरा, वो कर दे, इस तरह से बात को फैलाया जा रहा है। उसमें हम लोग अनुसूचित जाति जनजाति हैं,
इस देश में जाति बात जाति है तो फिर बताइए जी, जाति क्यों नहीं पूछी जा सकती बताइए?
नहीं जाति है सर। क्यों जाति पूछा जाएगा?
इस देश में जाति है कि नहीं है बताइए?
बाबा बाबा साहब ने कहीं भी जाति, बाबा साहब Nandu Paswan एक साजिश का शिकार हो रहे हैं।
नहीं जाति है कि नहीं? नहीं जाति है कि नहीं बताइए ना। अच्छा, Nandu Paswan साजिश का शिकार है।
बिल्कुल नंद उस उम्र में कभी नहीं कर सकते। ये कहीं ना कहीं उनके पीछे सामंतवादी ताकत है, कहीं ना कहीं कुछ ताकत ऐसे आपराधिक किस्म के उपद्रवी ताकतें।
हम्म। बिहार में Nawada की जो घटना है उस पर जातीय एंगल दिया जा रहा है और लोग कह रहे हैं कि दलित को दलित से लड़ाने का एक बड़ा साजिश किया जा रहा है। आखिर साजिश कौन कर रहा है, एक बड़ा सवाल है। और एक नाम जो है Nandu Paswan, आखिर Nandu Paswan के पीछे और कितने नाम हैं, ये तमाम सारी चीज़ें हम आपको बताएंगे। उसके पहले बता दें कि जिस तरह से पासवान समाज को टारगेट किया जा रहा है कि पासवान समाज किसी अब दलित समाज को भी, मांझी समाज, रविदास समाज को टारगेट कर रहे हैं कि इन लोग इन लोगों पर अभी नव सामंती का रूप रूप पासवान समाज ले चुके हैं। अभी हम बात करेंगे, हमारे साथ में इंजीनियर राजकुमार पासवान जी हैं, युवा बिहार सेना के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं और हाजीपुर लोकसभा से कई तीन बार चुनाव लड़ चुके हैं लोकसभा का। देखिए हम बात करेंगे, काफ़ी समाज में पकड़ है और उस समाज से भी आते हैं, तो एक सवाल भी है कि पासवान समाज को लोग कह रहे हैं कि पासवान समाज को टारगेट किया जा रहा है और पासवान समाज उन लोगों पर कहर ढा रहे हैं जो उनके जिस जिस समाज से आते हैं, दलित समाज से आते हैं, उनके ऊपर कहर कहर ढा रहे हैं और नौ सामंती हो गए पासवान समाज।
देखिए, जो भी दलित नेता ये कह रहे हैं कि पासवान समाज नौ समान नौ समांतवादी हो चुके हैं, तो उनको मैं इतना बता देना चाहता हूं कि बाबा साहब कहीं भी नहीं कहा है कि दलित में नौ समांतवादी मानसिकता आएगा।
जी।
काशी मान्यवर काशीराम जी ने कभी भी फूट डालने की बात नहीं कही है। लेकिन आज के जो नेता हैं, आज के जो दलित नेता हैं जो विधानसभा लोकसभा में बैठे हुए हैं, वो अपना चेहरा चमकाने के लिए, टीआरपी के लिए कुछ भी उलूल जुलूल बोलते रहते हैं।
जी।
यानी कि कहीं ना कहीं मानसिक संतुलन खो चुके हैं, मानसिक बीमार हो चुके हैं। और आपको बता दूं कि बिहार के पासवानों को इसलिए टारगेट किया जा रहा है, समझे, कि बिहार के पासवान वो फौलादी ताकत है, वो शक्ति है कि यादवों के बाद अगर दूसरी सबसे बड़ी संख्या वाली जाति या ताकतवर जाति है कि उसको किस तरह से हमारे जो मांझी भाई हैं, हमारे जो रविदास भाई हैं, हमारे जो रजक भाई हैं, हमारे जो ये मुसहर भाई हैं, उन लोग को पासवान के नाम को खौफ भरो ताकि बिखराव आए और राजनीति रूप से अपनी रोटी को सेको। साहब, मुजफ्फरपुर में दलित बेटी की हत्या हो जाती है साहब, उस विषय पे आप बोलते नहीं है, एक ट्वीट नहीं आता, फेसबुक पे नहीं आता है। और एक युवा युवराज बंगाल की बेटी डॉक्टर बेटी पे बयान पे बयान जारी करते हैं, समझे, मोदी के हनुमान बने रहते हैं, लेकिन दलित बेटी पे नहीं बोलते हैं।
हम्म।
और आज जब वहां पे पासवानों पे सवाल उठ रहे हैं तो वो ये कहा जा रहा है कि उल्लुल जुलुल बोल रहे हैं। ठीक है, सबसे बड़ी बात है कि वो जगह जमीन किसकी है।
हम्म।
दूसरी बात है कि अगर जमीन है तो उतने बुजुर्ग, जो बुजुर्ग व्यक्ति है, क्या वो ऐसे घटना को अंजाम दे सकते हैं?
हम्म।
ये जांच का विषय है। जब सरकारें ईडी, सीबीआई सारी एजेंसियां की जांच लगा देती है, कराती है, जेल भेजने का प्रक्रिया है, तो उसके तहत आप करवाइए। सरकार किसकी है? जीतन राम मांझी जी की सरकार है।
अच्छा।
सरकार किसकी है? नीतीश कुमार जी की सरकार है। सरकार किसकी है? भाई चिराग पासवान की सरकार है। ये नेता प्रतिपक्ष कौन है?
हम्म। Tejsvi Yadav.
समझे, भाई Tejsvi Yadav की सरकार है। जो विपक्ष का नेता है तो ये न समझे कि हम सरकार में नहीं हैं। आप सरकार के अहम हिस्सा हैं और आपकी ताकत पे भी सरकार चल रही है। सत्ताधारी जरा भी दाएं बाएं नहीं कर सकती।
लेकिन लेकिन राजकुमार पासवान जी बताइए, आप आप पासवान समाज से आते हैं, दलित समाज से आते हैं, लेकिन दलितों के घर जला दिए गए। अब बताइए, क्या मांझी दलित दलित समाज से आते हैं तो क्या एक दलित दूसरे दलित को घर जला सकते हैं?
अरे भाई मांझी भाई मेरा भाई है, वो मेरा परिवार है, मेरा खून है। इस तरह की प्रोपगंडा चला करके अगर जांच होगी तो जिस तरह से Nawada में जांच हुआ था दंगा में, तो उसमें कौन लोग आए थे? बड़का झूठा पार्टी बीजेपी और संघ भाजपा के लोग आया था।
हम्म। अच्छा।
उसी तरह से कहीं ना कहीं षड्यंत्र खड़यंत्र के तहत आपको देखने को मिलेगा कि ये एनडीए वाले लोग कोई ना कोई संघ भाजपा के लोग का तार जुड़ा होगा उस जांच में। समझे, चुनाव आ रहा है, सत्ता कैसे हासिल किया जाए, ये युक्ति लगाई जा रही है। हम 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 पासवानों को बदनाम करके और ये लोग सत्ता हथियाना चाहते हैं।
तो Nawada घटना में और भी नाम आ सकते हैं।
हम दलितों भाई को टुकड़े टुकड़े में तोड़ करके और ये सत्ता हथियाना चाहते हैं। इंजीनियर राजकुमार पासवान कदापि बर्दाश्त नहीं करेगा, बिहार का दलित कभी बर्दाश्त नहीं करेगा। जी मांझी भाई हो, मुसहर भाई हो, रविदास भाई हो, चौधरी भाई हो, पासी भाई हो, कोई भी हो, हमारी 22 जातियां का अनुसूचित जाति जनजाति एक साथ फौलादी ताकत है और उसके लिए लाठी लेके, डंडा लेके, त्रिशूल लेकर के हम लोग सुरक्षा में खड़ा है पासवान, किसी पे आंच नहीं आने देंगे, समझे। ये जो कहते हैं ना कि पासवान सामंतवादी हो गया, पासवान ब्राह्मणवादी हो गया, हम लोग ब्राह्मणवादी मनुवादी नहीं है। हम लोग को भी सताए जा रहे हैं, हमारे परिवार सताया जा रहा है। किसके द्वारा? ये 20-25 साल से 30-35 साल से किसके द्वारा सरकार है? सामाजिक न्याय की सरकार है बिहार में, और अभी तक दलित समाज ही टारगेट है। अनुसूचित जाति जनजाति के भाई लोग ही काटे जा रहे हैं, उनकी बेटियों की ही इज्जत लूटी जा रही है। वो किसके द्वारा? एक भी मुसलमान की बेटियों को आज तक देखा है कि उनकी बलात्कार से जाने गई है, उनकी सामूहिक बलात्कार हुआ है, कभी सुना है? आपको बता दें कि एक भी ब्राह्मण बहुत कम आता है ये स-, ये ऊंची जाति के बेटियों की ये रेप केस का घटना है।
सिर्फ उसका शिकार दलित होता है, दलित की बेटी बहन होती है।
सिर्फ उसका, वो सिर्फ दलित की बेटी बहनें बहुएं वो लोग होते हैं। और आपको हर एक गांव के प्रखंड पंचायत में कौन लोग घुसे हुए हैं? सामंतवादी लोग घुसे हुए हैं। वो लोग वहां पे जाकर के घुस कर अरे फलनवा अरे चिलनवा ई कर दे ओकरा वो कर दे, इस तरह से बात को फैलाया जा रहा है, उसमें बदनाम किया जा रहा है हम अनुसूचित जाति जनजाति भाइयों को, इसलिए कि तोड़ने का। और मैं साफ कर देता हूं
हम्म
उन नेताओं को, दलित नेताओं को और उन दलित मीडिया बहुजन मीडियाओं को,
जी बहुजन मीडिया को भी,
इसलिए कि जो कुछ बहुजन मीडिया है जो जा करके जगह जगह तुम दलितवा है, तुम दुसधवा है, तुम चमार है, तुम मुसर है, तुम डोम है, ये करते हैं।
हम्म
यानी कि आप भी संघ भाजपा के इशारे पे
तो जाति पूछना, जाति पूछना आप क्या मानते हैं?
एकदम नहीं, हम लोग अनुसूचित जाति जनजाति हैं,
इस देश में जाति बात जाति है तो फिर बताइए जी, जाति क्यों नहीं पूछी जा सकती बताइए?
नहीं जाति है सर। क्यों जाति पूछा जाएगा?
इस देश में जाति है कि नहीं है बताइए?
बाबा बाबा साहब ने कहीं भी जाति, बाबा साहब मान्यवर कांशीराम जी ने कहीं भी जाति की बात नहीं की है।
नहीं जाति है कि नहीं? नहीं जाति है कि नहीं बताइए ना।
हम लोग यहाँ पे वोट की राजनीति में जाति में टुकड़े टुकड़े गैंग में बांट दिए गए हैं। ये क्या है? जो चाह रहे हैं वो लोग सामंतवादी लोग, उसमें हम लोग बट के रह रहे हैं।
हम्म
नहीं, हम वो जो जिनकी घर जली है, जिस मुसहर भाई का घर जला है, उसके साथ हमारी संवेदनाएं, हमारा साथ रहेगा।
हम्म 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 हम्म
और इतना कह दे रहा हूं कि बिहार के सारा पासवान उस मांझी भाई के साथ खड़ा है, उनको डरने की जरूरत नहीं है। जिस तरह से हम रजवाड़े घराना का सुरक्षा करते थे, जिस तरह से देश की शहादत में वीर कुंवर सिंह की लड़ाई में रहे, उस तरह से सुरक्षा कवच बन करके मांझी भाइयों को सुरक्षा हम देने का काम करेंगे।
इस तरह से Nandu Paswan का नाम आया उसके क्या सोचते हैं आप?
Nandu Paswan एक साजिश का शिकार हो रहे हैं।
अच्छा, Nandu Paswan साजिश का शिकार है।
बिल्कुल Nandu Paswan साजिश का शिकार हो रहे हैं। उस उम्र में कभी नहीं कर सकते हैं। ये कहीं ना कहीं उनके पीछे सामंतवादी ताकत है, कहीं ना कहीं कुछ ताकत ऐसे आपराधिक किस्म के उपद्रवी ताकतें कि किसी तरह से पूरे बिहार का पासवान बदनाम हो जाए।
हम्म
बिहार में जो ये मोछ टाइट कर करके चलते हैं पासवान लोग, सर उठा के चलते हैं, उस मनोबल को कुचलने की एक साजिश है, उससे बचने की जरूरत है और हम लोग को एकजुट रहने की जरूरत है।
कहीं ऐसा
नहीं तो विधानसभा आ रहा है, बिहार दूसरे नरसंहार की ओर बढ़ रहा है और उस नर, नर, नरसंहार से बचने की जरूरत है हम अनुसूचित जाति जनजाति भाइयों को।
चलिए, जातीय हिंसा के दहलीज पर खड़ा है बिहार। अब ये समझ लीजिए, साफ तौर पे इन्होंने एक और शक के दायरे में खड़ा कर दिया। इस इस वीडियो के माध्यम से आपको जानकारी दे दें कि शक के दायरे में खड़ा कर दिया है कि Nandu Paswan को बताया है कि इनके पीछे भी और भी नाम है, इनको साजिश के तहत फंसाया जा रहा है। जबकि Nandu Paswan को अभी वर्तमान की जो स्थिति बता दें, केसेस के जो अभी स्टेटस है वो मुख्य आरोपी के रूप में लिया गया है। लेकिन मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी के द्वारा जांच कमेटी बैठाई गई है। अभी जस्टिफाई होना बाकी है कि कौन दोषी है और कौन निर्दोष है, ये इसके पीछे भी और कितने नाम हो सकते हैं, ये तमाम सारी जानकारी अभी बाकी है। लेकिन बताया गया है अभी इंजीनियर राजकुमार पासवान जी के द्वारा कि एक साजिश के तहत Nandu Paswan को फंसाया जा फंसाया जा रहा है और इस बिहार में जातीय हिंसा बढ़ाने की कोशिश की जा रही है।